जैशरी महांकाल जैशरी महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आबार है आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत धन्यवाद दोस्तों बाबा वर्स पुराना रहस्य में आपके सामने रखने माला हूँ यह रहस्य क्या है और यह जो है यह बिल्कुल कारगर तरीका है और यह बात शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी और यह बात आज मैं इस टुडियो में आपको बताने माला हूँ तो यह जो रहस्य है जिसके ब कर रहा हूं कि आपके जीवन के जितने तकलीफ, दुख, दरिदृता और अपशगून जीवन में जो जो कटिनाई हैं परिशानिया हैं उन सब का आपको हल और निवारन की ओर अब जाएंगे जितना उलज रहें उतना उलजेंगे नहीं जीवन में जो भी शांती, सुकून, अधन, धान, दोलत, शोहरत, जो भी चाहिए आपको, वो सब ही मिलेगा और यह इश्वर की इच्छा से ही मिलेगा, तरीकास जो रहसी में आज आप से बात करने वाला हूँ, वो तरीके से मिलेगा, कोई भी गलत तरीका नहीं है तो हम उस पर बात करें और वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाए उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा निवेधन करमा चाता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है प्लीज आप सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही कमेंट्स में आप ओम नमस्षिवाई लिखें जैई शिव शम्भू लिखें भूले नात का कोई एक नाम लिखे जो आपको अच्छा लगे और अगर अपनी कुणलिक आनलिसिस हमसे करवाना चाहते तो स्क्रीन पर नमबर चली रहे हैं वाट्सप पर अपोइंटमेंट लेकर आप हमसे बात कर सकते हैं तो हम उद्दे पर आते हैं दोस्तों कि जो रहस है जिसको आपको जानना है वो है जब अब इसको यहां से छोड़कर विडियो को मज जाईएगा यहां से बारी किसी चीज़ों को समझेगा कि हमारे पुराने रिशी मुनी थे जो हजारों बरस तक कई सालों तक एक मंत्र का जाप करते थे कोई एक मंत्र को कहीं क और ओसत आयू 100 वर्स मानी गए लेकिन इस आधुनीक दूर में हम 70 साली हम ओसत आयू है हमारी तो इस आयू में हम एक कोई मंत्र रख लें चाहे ओम नमस्षिवाई रख लें चाहे आप शिरी घनेश रख लें या आप कोई सा भी नाम रख दें मैं तो कहता हूँ सबसे आसान है राम का नाम रख लो सीता राम और उसका जब जो है वो कंटीन्यू करें मतलब अपने कर्म को करते जाए अपने नोकरी पेशा कर्म जो हम दो वक्त के गुजर बसर के लिए चीज़े करते हैं वो बेशक आप करते जाए उसके साथ या तो अपने मोबाइल में उस तरह का मंतर जब खुद करके रिकोर्ड करके बार बार सुने या खुद मन में उसका उच्छारण चलने दे दोस्तों आप जितनी बार करेंगे उतना ज़्यादा प्रभावशाली आपके लिए होगा प जो फिए नई सुरवात होगी मतलब इसको थोड़ासा यहां समझने की जरुवत है कि वो सिद्द हो जाता आपकी वानी जो सिद्द हो जाती है अपका मनशान रहने लगजाता आपके काम सोत ही बनने लगजाते हैं यह जब का बहुत बड़ा चमत कार है जो आप खुद इस करें और अनुभो करें और फिर कमेंट्स करें